आप जिस दिशा में भी अपनी आंखें घुमाएंगे, आपको केवल प्रशंसा पत्र और पुरस्कार नजर आएंगे। दीवारों पर अलंकरण और अलमारियां पुरस्कारों से भरी हैं। ये सब देखने के बाद आपको एक पल के लिए आश्चर्य होगा, किसको और किस वजह से ये पुरस्कार दिए गए हैं। ये पुरस्कार बालासोर जिले के बहनागा ब्लॉक के तहत इछापुर गांव के मिहिर कुमार पांडा को दिए गए हैं। वो पेशे से इंजीनियर हैं, लेकिन विज्ञान में उनका जुनून है। विज्ञान के साथ उनके जुनून का परिणाम ही ये प्रयोगशाला है। यहाँ दस हजार से ज्यादा परियोजनाएं संग्रहित हैं, जिनका उद्देश्य आपके दैनिक कार्यों को आसान और आरामदायक बनाना है। किसानों और बुनकरों के साथ साथ आम लोगों की कई समस्याओं का हल भी मिहिर के पास है। उनके पास अपने क्रेडिट के लिए बड़ी संख्या में अद्भुत आविष्कार हैं, जिनमें साइकिल रिक्शा संचालित फसल काटने की मशीन, सस्ते रेफ्रिजरेटर, दो तरफ चलने वाले पंखे, बिजली पैदा करने वाले पंखे, कई मसालों से पेस्ट तैयार करने के लिए मशीन, पैडल संचालित मशीन, नारियल मशीन से कायर की स्कैनिंग्स और डिजिटल सुरक्षा लॉकर शामिल हैं। इन सभी ने उन्हें ओडिशा के आइंस्टीन के रूप में मान्यता दी है।
ମୁଁ ଯେତେବେଳେ ପିଲାଙ୍କୁ ଉଣେଇଶହ ସତାଅଶୀ ମସିହାରେ ପଢ଼ଉଥିଲି, ତାଙ୍କର ଏମିତି ଗାଁରେ ପିଲାମାନେ ଆସିକି ସବୁ ବିଜ୍ଞାନ ଖୋଜନ୍ତି।
मैं वर्ष उन्नीस सौ सतासी में छात्रों को पढ़ा रहा था।
ତାଙ୍କୁ ଯେତେବେଳେ ପଢ଼ଉଥିଲି, ସେଇଟା ଧୀରେ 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 ଏଇଟା ବେଶୀ ପିଲା ବଢ଼ିଲେ ଏବଂ ମୋତେ ବହୁତ ଗୁଡ଼ିଏ ପ୍ରଶ୍ନ କରନ୍ତି।
गांव के छात्र विज्ञान पढ़ने के लिए मेरे पास आते थे। धीरे धीरे उनकी संख्या बढ़ती गई और उन्होंने बड़ी संख्या में प्रश्न पूछे।
ସେଇ ପ୍ରଶ୍ନର ଉତ୍ତର ଖୋଜିବାକୁ ଯାଇକି ମୁଁ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାରର ଶିକ୍ଷଣ ସାମଗ୍ରୀ ବା ଟିଚିଂ ଏଡ୍ସ ତିଆରି କଲି।
मैं उनके प्रश्नों के उत्तर जानने के लिए विभिन्न उत्पाद बनाने में सक्षम था।
ଗାଁରେ ଯିଏ ଲୋକ ଧରନ୍ତୁ ଦଉଡ଼ି ବୁଣୁଛି, ସେ ହାତରେ ଦଉଡ଼ିଟାକୁ ବୁଣୁଛି, କିନ୍ତୁ ଏମିତି କିଛି ତାକୁ ଆଇଡ଼ିଆ ଦେଇହେଉଛି, ସେ ଗୋଟେ ଛୋଟିଆ ଯନ୍ତ୍ରଟେ ଅଳ୍ପ ପଇସାରେ ନିଜେ ତିଆରି କରିଦେବ, କରିଦେଇକି ନିଜେ ସେ ଦଉଡ଼ିଟା ବୁଣିବ।
एक उदाहरण लेते हैं। गांव का एक व्यक्ति रस्सी बना रहा था। मैंने उसके लिए ऐसी मशीन बनाई जिससे वह तुलनात्मक रूप से आसानी से रस्सियां तैयार कर सके।
ତାର ସେଟା ଏର୍ଗୋନୋମିକ୍ ହେଇପାରେ, କିନ୍ତୁ ସେଟା ତାକୁ କଷ୍ଟ
मेरे जीवन का उद्देश्य विज्ञान को आम लोगों तक पहुंचाना था और उन्हें मेरे आविष्कारों के माध्यम से आत्मनिर्भर बनाना है।
ଯେ ବିଜ୍ଞାନଟା ଆହୁରି କେମିତି ଲୋକଙ୍କ ପାଖରେ ପହଞ୍ଚିବ, ଆହୁରି ତାଙ୍କର କେମିତି କାମ ସରଳ ହେବ, ମୋ ଦେଶର ବହୁତ ଲୋକ ମାନେ ସ୍ୱାବଲମ୍ବୀ ହେଇପାରିବେ ଏଇ ମୋର ଉଦ୍ଭାବନକୁ ନେଇକି, ଏଇଟା ହେଉଛି ମୋ ଜୀବନର ବହୁତ ଲକ୍ଷ୍ୟ।
ଆଜିକି କୋଡ଼ିଏ ବର୍ଷ ହେଲା ବି ସାରଙ୍କର ଉଦ୍ଭାବନ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ପାଇଁ ସେ ବି ଶିଖାଉଛନ୍ତି ଆମକୁ।
मैं पिछले बीस वर्षों से मिहिर सर के साथ काम कर रहा हूँ।
ଆମରି ଭଳିଆ ବି କେତେ ଲୋକ ବି ଅଛନ୍ତି, କାମ କରୁଛନ୍ତି।
वह हमें अपनी परियोजनाओं के बारे में सिखा रहे हैं। मेरी तरह सात आठ अन्य लोग भी यहाँ काम कर रहे हैं।
ସାତ ଆଠ ଜଣ ଭଳି ଅଛନ୍ତି ମୋ ଭଳିଆ ଲୋକ।
मिहिर भारत के उन छह शीर्ष व्यक्तियों में हैं जो विज्ञान के लोकप्रियकरण के क्षेत्र में काम कर रहे हैं। पच्चीस विश्व रिकॉर्ड उनके नाम हैं। उन्हें लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में भी जगह मिली है। साथ ही उन्हें केंद्र सरकार की ओर से राष्ट्रीय पुरस्कार भी मिला है। अपने अनूठे आविष्कारों की वजह से उन्हें दो सौ पचास से ज्यादा पुरस्कारों से सम्मानित किया गया है। पिता की सफलता से प्रेरित होकर मिहिर के बेटे का लक्ष्य भी भविष्य में नए आविष्कार करना है।
ପାଖରୁ ଦେଖିଛି
ବାପା ତାଙ୍କ ରିସର୍ଚ୍ଚରେ ସବୁବେଳେ ଲାଗି ରହିଛନ୍ତି।
मेरे पिता हमेशा अपने शोध कार्य में व्यस्त रहते हैं।
ତାଙ୍କର ଯେଉଁ ଲକ୍ଷ୍ୟଟା କ'ଣ ସେ ରଖିଛନ୍ତି, ତାଙ୍କର ଜାତୀୟ ଆଉ ଅନ୍ତର୍ଜାତୀୟ ସ୍ତରରେ ତାଙ୍କ ଯେଉଁ ଡ୍ରିମ୍ଟା ଅଛି ସେଇଟା ନେଇକି ପହଞ୍ଚାଇବା, ସେଇଟା ହେଉଛି ତାଙ୍କ ଲକ୍ଷ୍ୟ।
उनका उद्देश्य अपनी खोजों को राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर तक पहुंचाना है। मुझे उम्मीद है कि मैं अपने पिता के उद्देश्यों को पूरा करूंगा।
ସେଇଟାକୁ ମୁଁ ନେଇକି ପହଞ୍ଚେଇବି ବୋଲି ମୁଁ ଆଶା କରିଛି।
आवश्यकता ही आविष्कार की जननी है और मिहिर की वैज्ञानिक यात्रा के पीछे उनके छात्र थे। जब वो उन्नीस सौ सत्तासी में अपने छात्रों को विज्ञान पढ़ाने में व्यस्त थे, तब उन्होंने नए शोध कार्यों का संचालन शुरू किया। आसपास के इलाकों के लोगों की जरूरत को महसूस करते हुए वो उनके लिए एक के बाद एक नई चीजें सामने ला रहे हैं। Bureau report, E T V Bharat.
चौबीसों घंटे लगातार खबरें देखने के लिए डाउनलोड करें E T V Bharat app.